कहते हैं ना, काम शुरू करते ही जो है गलती हो गई, तो वही वाला मामला है कि काउंसलिंग जैसे कि आप कर रहे हैं तो काउंसलिंग करने के समय कॉलेज को चुनने में गलती हो गई या फिर जो ट्वेल्थ का जो रिकॉर्ड भरने का रहता है उसमें गलती हो गई, तो अब कैसे उसको सुधारेंगे। तो आ, समस्या जो है जैसे कि मानिए कोई काम करने से पहले सौ बार उसको परखना चाहिए, देखना चाहिए, समझना चाहिए और हड़बड़ी में कोई काम करनी चाहिए नहीं चाहिए, सबसे पहली बात। लेकिन जब गलती हो गई तो उसको भी सुधारना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम आपको ये बात बताने वाले हैं कि काउंसलिंग करने के समय में जो कॉलेज को चुनने में गलती हो गई है या ट्वेल्थ का जो रिकॉर्ड है उसको फिलअप करने में गलती हो गई है, कोई भी और दिगर समस्याएं हो गई हैं, तो उनको हम किस प्रकार से सुधारेंगे आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले इस चीज़ को पहले समझ लीजिए कि जैसे कि काउंसलिंग का जो डेट है वो आपका 20 तारीख से लेकर के 26 जनवरी तक, जो 26 जून तक रहने वाला है। उसके बाद में जब काउंसलिंग हो जाएगी उसके आधार पर जो मेरिट बनेगा, फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो आएगा वो 2 जुलाई को आएगा और उसके बाद जो उसके हिसाब से जो मेरिट लिस्ट में जिसका नाम आ जाएगा उसका एडमिशन जो होगा 3 से लेकर के 8 जुलाई के बीच में एडमिशन होगा। ठीक, स्लाइड अप उसी के बीच में आप कर सकते हैं, यानी 3 से लेकर के 8 के बीच में जो एडमिशन करा था उसी समय में आप स्लाइड अप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर जो है कि जो हमसे गलतियां हो गई हैं तो इस बीच में तो असंभव है, इस बीच में आप सुधार नहीं सकते हैं। ठीक है, कोई भी गलती हुई है, चाहे कॉलेज को चुनने से लेकर के हो, कुछ भी हो, आप उसको सुधार नहीं सकते हैं। ठीक है, अच्छा सुधारेंगे कैसे? मानिए कि आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया, सेकंड में आया, थर्ड में आया, मतलब आया, या जैसे कि मानिए कि फर्स्ट जो राउंड निकल जाएगा, मेरिट लिस्ट आने के बाद उसका एडमिशन हो जाएगा, यानी 8 जुलाई तक आप नहीं कर सकते हैं। उसके बाद में कॉलेज एडिटिंग का जो डेट रहेगा, सेकंड मेरिट लिस्ट के लिए जो बनेगा आपका, तो उस समय में कॉलेज आप मतलब कि जैसे माने कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आपका नाम नहीं आया, तो अगर आ गया तो एडमिशन तो हो ही जाएगा, लेकिन अगर नहीं आया तो उसी समय में आप जो काउंसलिंग में आपसे दिक्कतें हुई है, जो गलती हुई है, तो उस समय में आप जो है कि उसको ये कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। ठीक है, एडिट करने का समय कब कब से कब तक है, तो 10 से लेकर के 11 जुलाई के बीच में ही आपको जो है कॉलेज का एडिटिंग करने का जो समय रहेगा सेकंड मेरिट के लिए, चाहे वो ट्वेल्थ का जो मतलब कि रिकॉर्ड फिलअप करने में गलती हुई हो, या कॉलेज को सिलेक्शन करने में गलती हुई हो, या कॉलेज को ऊपर नीचे करने में गलती हुआ हो, तो वो सभी चीज़ें जो है कि आपसे सुधार होगा कब, 10 से लेकर के 11 जुलाई में ही आपका सुधार होगा। और इससे पहले अगर आप चाहेंगे कि भाई सुधार हो जाएगा तो भाई गलत फहमी में है, आपका सुधार नहीं होगा। I hope आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।